नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती और इस वक्त यूपी के हाथरस से एक बड़ी खबर आ रही है। यूपी के हाथरस में सत्संग के दौरान मची भगदड़ में 60 लोगों की मौत हो गई है। जी हां, बताया जा रहा है कि 150 से ज़्यादा लोग घायल हैं। हम आपको बता दें कि यूपी के हाथरस में एक सत्संग के दौरान मची भगदड़ में कम से कम 60 लोगों की मौत हो गई है और 150 से ज़्यादा लोग गंभीर रूप से घायल हैं। घायलों को अस्पताल पहुंचाया गया है, वहीं मृतकों का शव भी अस्पताल पहुंचाया जा रहा है। इस वक्त की बड़ी खबर यूपी के हाथरस से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। कहा जा रहा है कि एक सत्संग के दौरान मची भगदड़ में कम से कम 60 श्रद्धालुओं की मौत हो गई है। जी हां, ये आंकड़ा बढ़ भी सकता है। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अब तक 122 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 150 से ज़्यादा लोग घायल हैं। जी हां, हम आपको बता रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर यूपी के हाथरस से, जहां एक सत्संग के दौरान तकरीबन 60 लोगों की मौत हो गई है, 150 से ज़्यादा लोग घायल हैं। आधिकारिक आंकड़ों की बात करें तो हाथरस के पुलिस अधीक्षक ने 60 लोगों की मौत की खबर की पुष्टि की है। वहीं एटा के एसपी राजेश कुमार ने कहा है कि अब तक 27 लोगों का शव एटा अस्पताल पहुंचा है, जिसमें 23 महिलाएं, 3 बच्चे और एक पुरुष है। वहीं एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अब तक 122 लोगों की मौत हुई है। कहा जा रहा है कि हाथरस के सिकंदरा में, सिकंदरा के पास मूलीगढ़ी एक गांव है, जहां भोले बाबा का सत्संग कार्यक्रम चल रहा था और जब सत्संग खत्म हुआ तो हॉल से निकलने के दौरान भगदड़ मच गई। हॉल में एक ही गेट था और बीस हज़ार से ज़्यादा लोग जो है सत्संग सुनने आए थे, ज़्यादा श्रद्धालु थे और निकलने का रास्ता एक ही था। इसी दौरान भगदड़ मच गई गेट पर और लोग गिरते गए और दम घुटने से उनकी मौत होते चली गई। हम आपको बता दें कि हाथरस के एसपी ने निपुण अग्रवाल ने कंफर्म किया है कि अब तक 60 लोगों की मौत हो गई है। 60 शवें विभिन्न अस्पतालों में रखा गया है। हम आपको बताते चले कि घायलों को हाथरस, एटा के अस्पतालों में रखा गया है। कई, कई घायलों को ट्रॉमा सेंटर में रखा गया है।
और उनका इलाज जारी है। तो इस वक्त की बड़ी खबर यूपी के हाथरस से, जहां कहा जा रहा है कि अब तक 60 लोगों की मौत हुई है। हम आपको बता रहे हैं कि सत्संग के दौरान मची भगदड़ में 60 लोगों की मौत हुई है। मरने वालों में ज़्यादातर महिलाएं और बच्चे हैं। यहाँ तक कि जो खबर मिल रही है उसके मुताबिक मरने वालों का आंकड़ा 122 के करीब पहुंच गया है। अकेले एटा अस्पताल में अब तक पंचानवे लाशें पहुंच चुकी है। वहीं हाथरस के विभिन्न अस्पतालों में भी लाशें को रखी गई है। हम आपको बता दें कि यूपी के हाथरस में बाबा भोले का सत्संग चल रहा था और इस सत्संग के दौरान जो है ये भगदड़ मची। कहा जा रहा है कि जब सत्संग खत्म हुआ तो हॉल से निकलने की होड़ में जो है लोग एक दूसरे पर गिरते गए और गिरने के बाद लोग उसे पार करते गए और इस दौरान बड़ी संख्या में लोगों की मौत हो गई। मरने वालों में ज़्यादातर महिलाएं और बच्चे हैं। तो यूपी के हाथरस से इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, जहां कहा जा रहा है कि सत्संग के दौरान मची भगदड़ में कम से कम 60 लोगों की मौत हुई है और इन 60 लोगों की मौत की पुष्टि हाथरस के एसपी ने किया है। जी हां, हाथरस के एसपी निपुण अग्रवाल ने 60 लोगों की मौत की पुष्टि की है। वहीं एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक 122 लोगों की मौत हुई है और पंचानवे लाशें जो है एटा के अस्पताल के बाहर बिखरे पड़े हैं और मरने वालों में ज़्यादातर महिलाएं और बच्चे हैं। कहा जा रहा है कि जिस हॉल में सत्संग चल रहा था उस हॉल से निकलने का एक ही रास्ता था और रास्ता जो गेट था वहीं पे भगदड़ मच गई, जिसके बाद लोगों में बाहर निकलने की होड़ लग गई और लोग लाशों पे पैर रख के, लोगों पे पैर रख के बाहर भागने लगे। इस दौरान बड़ी संख्या में लोगों की मौत हो गई। तो यूपी के हाथरस से इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है कि जहां 60 लोगों की मौत की पुष्टि खुद एसपी निपुण अग्रवाल ने की है, जबकि एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अब तक 122 लोगों की मौत हो चुकी है। पंचानवे लाशें अकेले एटा में रखा गया है। गंभीर रूप से घायल लोगों को हाथरस, एटा के अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। कहा जा रहा है कि हाथरस के ट्रॉमा सेंटर में बड़ी संख्या में घायल लोगों का इलाज चल रहा है। बताया जा रहा है कि डेढ़ सौ से ज़्यादा लोग घायल हुए हैं और इन घायलों का इलाज हाथरस के ट्रॉमा सेंटर में चल रहा है। वहीं कुछ लोगों का इलाज जो है एटा के अस्पताल में चल रहा है। तो इस वक्त की बड़ी खबर कि हाथरस में एक सत्संग के दौरान मची भगदड़ में कम से कम 60 लोगों की मौत हुई है और इन मौतों की पुष्टि हाथरस के एसपी निपुण अग्रवाल ने की है। वहीं एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अब तक 122 लोगों की मौत हुई है। अकेले एटा के अस्पताल के बाहर पंचानवे लाशें रखी हुई है। मरने वालों में ज़्यादातर महिलाएँ और बच्चे हैं और कुछ संख्या पुरुषों की भी है जिनकी मौत हुई है। इस हादसे के बाद सीएम yogiadityanath ने दुख प्रकट किया है और पीड़ित परिवारों के प्रति संवेदना जाहिर की है। वहीं आगरा के एडीजी और कमिश्नर के नेतृत्व में एक जांच टीम का गठन किया गया है। ये जांच टीम अपना रिपोर्ट सीएम yogiadityanath को देगी। हम आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के मुखिया और सांसद akhilesh yadav ने भी इस हादसे पर गहरा दुख जताया है और सरकार से फौरन पीड़ित परिवार को राहत मुहैया कराने की अपील की है, घायल लोगों को बेहतर इलाज देने की अपील की है। हम आपको बता दें कि यूपी के हाथरस में एक बड़ी घटना हुई है। कहा जा रहा है कि यहाँ एक सत्संग के दौरान इस भगदड़ में 60 लोगों की मौत हो गई। इन मौतों की पुष्टि हाथरस के एसपी निपुण अग्रवाल ने की है। वहीं एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मरने वालों का आंकड़ा 122 के करीब पहुंच गया है और ये बढ़ भी सकता है। अकेले एटा के अस्पताल में कम से कम पंचानवे लाशें पड़ी है और अस्पताल के गेट पर ही इन लाशों को रखा गया है, जिसे टेम्पो, ऑटो और दूसरे सवारी से एटा के अस्पताल पहुंचाया गया है, जहां इनका पोस्टमार्टम होना है। हम आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogiadityanath ने इस हादसे पर गहरा दुख जताया है। यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के मुखिया akhilesh yadav ने भी हादसे पर गहरा दुख जताया है और सरकार से फौरन पीड़ित परिवार को राहत मुहैया कराने की अपील की है और हादसे में घायल लोगों को बेहतर इलाज कराने की मांग की है। तो इस वक्त की बड़ी खबर यूपी के हाथरस से, जहां भोले बाबा का सत्संग चल रहा था और इस सत्संग के खत्म होने के बाद मची भगदड़ में कम से कम 60 लोगों की मौत हुई है। एक खबर के मुताबिक ये आंकड़ा 122 लोगों का है मरने वालों का, और 150 से ज़्यादा लोग गंभीर रूप से घायल हैं। तो इस वक्त की बड़ी खबर यूपी के हाथरस से, जहां एक सत्संग के दौरान भगदड़ मची और इस भगदड़ में 60 लोगों की मौत हो गई, जिसकी पुष्टि हाथरस के एसपी निपुण अग्रवाल ने की है। वहीं एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक 122 लोगों की मौत हुई है, जबकि पंचानवे लाशें अकेले एटा के अस्पताल के बाहर गेट पर बिखरे पड़े हैं। मरने वाले में ज़्यादा महिलाएं और बच्चे हैं और कुछ पुरुषों की भी मौत हुई है। तो यूपी के हाथरस से इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, जहां 60 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई है। हम आपको लगातार बता रहे हैं कि हाथरस के मूलीगढ़ी गांव में एक सत्संग चल रहा था और जिस हॉल में सत्संग चल रहा था उसमें बीस हज़ार से ज़्यादा श्रद्धालु हिस्सा ले रहे थे और यहाँ से निकलने का गेट सिर्फ एक था। और जब सत्संग खत्म हुआ तो लोगों में बाहर निकलने की होड़ मच गई और इसी दौरान भगदड़ मची और लोग इस भगदड़ में एक दूसरे को रौंदते हुए बाहर निकले, निकलने की होड़ लग गई लोगों में और इसी से ये हादसा इतना बड़ा हो गया। लोगों में इस हादसे को लेकर गुस्सा है कि आखिर कैसे प्रशासन ने एक छोटे हॉल में इतने बड़े सत्संग की इजाज़त दे दी और बीस हज़ार से ज़्यादा लोगों का जमावड़ा हो गया। तो हम आपको बता रहे हैं कि यूपी के हाथरस में भोले बाबा सत्संग के दौरान कम से कम 60 लोगों की मौत हो गई, जबकि एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक 122 लोगों की मौत हुई है। मरने वालों में ज़्यादातर महिलाएं और बच्चे हैं, कुछ पुरुषों की भी मौत हुई है। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।